नमस्कार जी, मैं हूं पुनीत, आप देख रहे हैं Astro OPD. इस प्रोग्राम में आपका तहे दिल से स्वागत करते हैं। एक बार फिर से हाजिर हैं आपके सामने एक और नया सोल्यूशन लेके। अ, सवाल तो सबके पास होते हैं, जवाब किसी किसी के पास होते हैं, लेकिन अच्छे सवाल करना भी बड़ी बात है, क्योंकि सवाल आपके हैं, आप ये बातें पूछते हैं, इस वजह से ये सवाल बनते हैं और इसी वजह से आपको ये जवाब जो है वो मिलते हैं। और कोशिश की जाती है कि जवाब ऐसे नहीं आपने पूछा और ऐसे ही खटाक करके जवाब दे दिया और ख़त्म, सब ख़त्म, नहीं, उसकी रीढ़ तक जाया जाता है, डीप जाया जाता है। फिर उसके बाद, अ, जब लगता है कि ये सोल्यूशन आपके लिए परफेक्ट है, उन सोल्यूशंस में से जो सबसे सबसे अच्छा और उम्दा सोल्यूशन होता है वो आपके लिए लाया जाता है। और ये जो नंबर्स लिखे गए हैं ये आपके लिए लिखे गए हैं। आप जब भी, अ, चाहें सुनील जी से मिलना, इसी नंबर पे कॉल करके आपको अपॉइंटमेंट लेनी है। और साथ के साथ, साथ के साथ अगर टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन करना चाहते हैं, जैसे कुछ विदेश में लोग रहते हैं जो, अ, सुनील जी से जुड़े हुए हैं, वो बात करना चाहते हैं, तो यही नंबर है, यहीं से आपको अपॉइंटमेंट जो है वो लेनी है। गुड लक रिपोर्ट के बारे में बात होगी, टिप ऑफ द डे के बारे में अंत में बात होगी। सो, इस पूरे प्रोग्राम में आज बहुत कुछ जो है वो इंटरेस्टिंग रहने वाला है और शुरुआत जो है वो मुझे करनी है Foreign Settlement से। ऐसा नहीं है कि Foreign Settlement में पे, करियर पे हमने बातें नहीं की पहले, उस पे भी एपिसोड्स कर चुके हैं, बहुत बार बात कर चुके हैं, लेकिन सवाल नए होंगे क्योंकि ये आपके हैं। तो, आ, पूछ लेते हैं और स्वागत कर लेते हैं। बहुत बहुत स्वागत सुनील जी।
नमस्कार जी। नमस्कार जी।
सुनील जी, ऐसा नहीं कि Foreign Settlement के ऊपर हमने पहले बात नहीं की, करियर के बारे में पहले बात नहीं की, बीच में पेंडेमिक आया, अभी भी चल ही रहा है, तो चीज़ें थम गई हैं, रुक गई हैं।
जी। जी।
जितनी पहले नहीं रुकी हुई थी उतनी अब रुक गई हैं।
जी।
कुछ लोग तो चलो कहते हैं हमें सालों साल हो गए ट्राई करते हुए, हमारी सेटलमेंट नहीं हुई, लेकिन कुछ लोग जिनके काम बिल्कुल होने ही वाले थे लेकिन पेंडेमिक ने उसको रोक लिया।
जी। जी। जी।
सो परेशानी जो है वो पहले से ज़्यादा बढ़ गई है। आज इस वजह से वो टॉपिक लेके आए हैं।
करेक्ट पुनीत जी, बात तो आपने बिल्कुल ठीक की है कि ये जो पेंडेमिक आया है इस, इसकी वजह से बहुत काम रुके हैं और बहुत लोगों के काम रुके हैं और हर तरह का काम रुका है। तो इस पे तो आज बात करनी बड़ी ज़रूरी बनती है और ख़ास करके वो लोग जो आज की डेट में अप्रोच कर रहे हैं, आ रहे हैं कि Foreign Settlement होने वाला था, जाने वाले थे, PR मिलने वाली थी, होने वाला था, वो वहाँ का वहाँ रुक के रह गया। तो बात आज Foreign Settlement की ही करते हैं। लोगों को बहुत क्रेज़ भी है, लोगों को बहुत जाने का शौक़ बहुत ज़्यादा है, कैरियर वहाँ बनाने का बहुत शौक़ है, बहुत दुनिया चली भी जा चुकी है, लेकिन कईयों को PR नहीं मिल रही। किसको PR मिलती है और कौन वहाँ जाके सेटल होता है, ये आपकी Kundli बताती है। अ, योग इसके बहुत सारे हैं। अ, आज आपको मैं एक मोटा-मोटा योग बताता हूँ। मैंने पहले भी डिस्कशन किया था इसके ऊपर, आज फिर कर, कर रहा हूँ कि जो नए सब्सक्राइबर हैं जुड़े हुए हैं उनको ये चीज़ पता होनी चाहिए। सो, कौन फॉरेन जा सकता है, अपने धरती से दूर कौन जा सकता है, किसको बाहर जाके रोटी कमानी है और किसको यहाँ बैठ के, अ, रोटी कमानी है। देखिए, पहला तो कर्मेश को ही पकड़ेंगे। अ, कर्मेश जिसका, अ, कनेक्ट हो रहा हो बारहवें घर के साथ, यानी कि शनि कनेक्ट हो रहे हैं बारहवें घर के साथ, ये लोग फॉरेन जाएँगे। अगर वो चाहते हैं जाना तो वो जाएँगे।
पढ़ते हुए फॉरेन जाना है तो जुपिटर इन्वॉल्व बीच में होते हैं कि एजुकेशन पर्पस के लिए आप फॉरेन जाएँगे। जुपिटर का कनेक्शन बारहवें घर से और नौवें घर से बनेगा, फॉरेन आप जाएँगे। Kundli का बारहवां घर फॉरेन का सेटलमेंट का होता है, यहाँ इंसान जाएगा और वहाँ सेटल होगा। लेकिन कौन जाएगा, कैसे जाएगा, इसका रीजन क्या है? इसका रीजन आपकी Kundli में छुपा हुआ होता है। Kundli के अंदर चौथे, चौथा भाव नेटिव लैंड अगर आपका पीड़ित है, यहाँ पे मैलेफिक planets का इंपैक्ट ज्यादा है। मैलेफिक प्लैनेट कौन से हैं? राहु। मैलेफिक कौन से हैं? शनि। मैलेफिक कौन से हैं? केतु। मैलेफिक केतु भी कंसिडर किए जाते हैं। ये अगर आपके Kundli में चौथे घर में हो तो आपको जन्म स्थान से, आपके नेटिव लैंड से दूर करेंगे करेंगे। कई बार क्या होता है, आपका पीरियड नहीं आया होता, इंसान छटपटा रहा होता है कि मुझे फॉरेन जाना है, जाना है, जाना है, लेकिन जा नहीं पाता। कारण क्या होता है? टाइम नहीं आया होता, दशा नहीं लगी होती और फॉरेन यात्रा का योग नहीं बना होता, लेकिन इंसान तड़प रहा होता है कि जाना है। तो होता क्या है कि चौथे घर को उपाय के तौर पे हमें पीड़ित करना पड़ता है। पीड़ित कैसे करना पड़ता है? उसका कोई ना कोई, अगर वो बेनिफिक है, राहु अगर आपकी Kundli में चौथे घर में अच्छा होकर बैठा हुआ होता है तो उसका उपाय कराना पड़ता है। उसका कोई दान या उसका कोई डोनेशन कराना, ऐसे कराना पड़ेगा कि वो वहाँ से किक बैक करे और आपको वहाँ से वो पीड़ित होके आपके नेटिव लैंड से दूर कर दे। ये हो गया पहला फॉर्मूला। दूसरा, कौन जा सकता है? सिंपल सा फॉर्मूला बताता हूं आपको, आप आराम से अपनी Kundli में खुद जज कर सकते हैं। आपकी Kundli में लग्नेश जितना दूर बैठा होगा, लगन से जितना दूर बैठा होगा, फॉरेन जाने के चांसेस उतने ज्यादा हाई होंगे। आप इसको आप रिवर्स काउंट, रिवर्स तरीके से भी समझ सकते हैं। लग्नेश अगर बारहवें घर में बैठा हो तो बड़ी ब्लंट सी एक प्रेडिक्शन है कि ये इंसान फॉरेन जाएगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। उसमें और भी योग जो है इन्वॉल्व होते हैं। आप चेक करके देख लीजिए, आपका लग्नेश बारहवें घर में बैठा हुआ लेकिन आप अपने नेटिव लैंड पे हैं। आपकी चाहे उम्र साठ साल हो गई है, आपका लग्नेश बारहवें घर में था लेकिन आप फॉरेन एक बार भी नहीं गए। तो ये एक, इसको स्टैंडर्ड फॉर्मूला तो नहीं कह सकते, ये एक योग है कि हाँ इस Kundli में इतना पोटेंशियल है कि ये इंसान बाहर जा सकता है, लेकिन जाएगा कैसे? ये होते हैं उपाय। उपाय का काम होता है कि आपको वो उपाय कराना जिससे आप Foreign settlement आपको मिल जाए। ये भी है इसमें कि अगर आपने अपने जन्म स्थान से दूर जाके कर्म करना है तो आपकी Kundli में पहले ही वो ग्रह पड़ा होता है, लेकिन वो हैपनिंग कब होगी? वो हैपनिंग आपकी गोचर के टाइम पे, Kundli के, और दशा के टाइम पे। दशा सिस्टम में अगर बात करें, वैदिक Astrology में दशा सिस्टम चलती है। दशा सिस्टम के हिसाब से कब कौन सी दशा आएगी, जब बारहवां घर ट्रिगर होगा, बारहवां घर आपका बिल्कुल एक्टिव हो जाएगा और आपको Foreign settlement मिल जाएगी। ये होते हैं कुछ फॉर्मूलाज जो ज्योतिषी चेक करते हैं, ये कॉमन फॉर्मूलाज हैं। प्लस इसके साथ जो सेपरेशन टेंडेंसी वाले planets होते हैं, ये अगर आपके Kundli के चौथे घर के साथ, Kundli के नौवें घर के साथ और Kundli के बारहवें घर के साथ अगर कोई कनेक्शन बनाते हैं तो आपको Foreign settlement मिलती है। नेटिव से, लैंड से दूर जाना, इसको Foreign settlement कहते हैं। अगर कोई इंसान कनाडा में पैदा हुआ तो उसके लिए Foreign Settlement कनाडा नहीं होगा, उससे ज़्यादा एडवांस देश होगा। वो अमेरिका भी हो सकता है, वो कोई और देश भी हो सकता है। लेकिन Foreign Settlement किसको कहते हैं कि आप इंडिया में पैदा हुए और आपको फॉरेन कहीं और देश में जाना है, इसको बोलते हैं Foreign Settlement. ये Foreign Settlement हर किसी की Kundli में नहीं होती। ये Foreign Settlement कई Kundli में नहीं होती, लेकिन लोग छटपटाते हैं सिर्फ देखो देखी कि वो गया, उसने बहुत तरक्की की, मुझे भी जाना है, मुझे बहुत तरक्की करनी है, लेकिन Kundli में योग नहीं होते और वो लोग वहां से डिपोर्ट होते हैं, वहां से वापस आ जाते हैं। सफर तो कर लिया, यात्रा तो हो गई, लेकिन वहां उस धरती के ऊपर कर्म करने का परमिशन नहीं मिलता। इसमें इन्वॉल्व होते हैं शनि। शनि जब आपकी Kundli में बारहवें घर में को कनेक्ट करेंगे तो आपको फॉरेन में रहने का, काम करने का, वहां से रेवेन्यू जनरेट करने का मौका मिलेगा ही मिलेगा। कई लोगों को PR भी मिलती है। और शनि अगर कोई ग्रह आपकी Kundli में बारहवें घर में नीच का बैठा हो, सपोज कीजिए वहां केतु बैठा है, केतु की टेंडेंसी क्या है? सेपरेट कराने की। कहते हैं केत छुड़ावे खेत। केतु सेपरेशन टेंडेंसी का प्लेनेट है। फॉरेन किसी वजह से फॉरेन आप चले गए, लेकिन वहां जाके पैसा नहीं कमा सकते, वहां जाके रह नहीं पाएंगे। अगर नौकरी कर भी ली कुछ देर कर लेंगे, लेकिन वापस आएंगे। ये केतु की खासियत है। केतु आपको वहां रहने नहीं देगा। वो कुछ देर तो आपको सेटलमेंट दे देगा, लेकिन आपको एंड ऑफ द डे वहां से वापस आना पड़ेगा। बहुत सारे केसेस ऐसे होंगे जिसमें लोग गए, पैसा कमाया, थोड़ा सा आपने नौकरी की, वहां थोड़ा सा पैसा इकट्ठा किया, लेकिन सोर्सेज वहां वैसे बने, आपको वापस आना पड़ा, PR आपको नहीं मिली। सो, ये कुछ योग हैं Kundli के अंदर कैलकुलेट किए जाते हैं कि ये इंसान कब जाएगा, कैसे जाएगा, क्यों जाएगा, ये क्यों अपने देश से बाहर जाएगा, ये क्यों अपनी धर्म, अपनी जन्मभूमि से दूर जाएगा। ये योग हैं आपकी Kundli में। जो, जो मैंने फॉर्मूलाज आपको दो तीन बताए हैं, ये अगर Kundli के अंदर इंप्लीमेंट हो रहे हों तो आप फॉरेन डेफिनेटली जाएंगे। कब जाएंगे वो आपका दशा सिस्टम, जो Indian Vedic Astrology के हिसाब से दशा सिस्टम बताता है कि इंसान फॉरेन कब जाएगा। जब गोचर होगा, जब दशा आएगी, कुछ प्लेनेट का उसके ऊपर चौथे घर पे इंपैक्ट आएगा, नौवें घर में इंपैक्ट आएगा, यात्रा बनेगी और फॉरेन जाके आप वहां आके कर्म करेंगे और वहां से जाके PR लेके आएंगे।
सो, कभी कभी जैसे बताया सुनील जी ने कि ऐसा हो सकता है कि आप बाहर रह के आए, शायद आप ही का दिल हो कि मैं वापस अपनी धरती पे आ जाऊं पैसा कमा के, या परिवार की याद आए, रीज़न कोई भी हो सकता है, या आपकी उधर सेटलमेंट नहीं हो पाई, लेकिन आप वापस आएंगे, लेकिन जाने का योग होगा, ये कैसे पता चलेगा? ये Kundli से ही पता चलेगा। करियर सेटलमेंट की बात जो है हमने की, आपने बोला कि बहुत सारे लोग जो हैं उनकी चीज़ें जो हैं वो अटकी हुई हैं, कारण चाहे कोई भी हो, लेकिन आपने ये भी बोला कि कुछ लोगों की कुंडलियां, कुछ लोगों के ग्रह उनको उनके नेटिव ग्राउंड से दूर लेके जाते ही हैं, चाहे वो कुछ किलोमीटर्स के लिए हो तो चाहे वो विदेश के लिए हो।
जी। जी। करेक्ट। जी।
तो Kundli देख के ये बात समझना शायद मुश्किल नहीं होगा, लेकिन करियर जो है इसके लिए बहुत ज़्यादा रिसर्च करनी पड़ेगी कि किस तरह से अगर किसी का करियर जो डामाडोल हो रहा है, बाहर Settlement नहीं हो रही है करियर को लेके, क्योंकि अगर काम नहीं तो फिर रह के करना भी क्या वहाँ पे, रहना है तो कमाना पड़ेगा, लेकिन अगर कमा नहीं पा रहे हैं तो उसके लिए आप क्या कहते हैं, क्या कारण है उसका कि उनको वैसे फ्रूट्स नहीं मिल पा रहे हैं?
जी। जी, करेक्ट। जी। जी।
पता नहीं कैसे कैसे पेरेंट्स ने उनको बाहर भेजा होगा। आजकल जैसे बातें बहुत सी बहुत सालों से उठती हैं कि पंजाब में लोग ज़मीनें बेचकर भी बच्चों को बाहर भेजते हैं, लेकिन वो कुछ साल बाद तो रिटर्न चाहते हैं कि जितना हमने कहा वो पूरा तो हो, लेकिन पूरा नहीं हो पाता है क्योंकि करियर Settlement नहीं होती है।
जी। करेक्ट। पुनीत जी, ये माँ बाप की Kundli में नुकसान के योग होते हैं।
जी।
मैं Kundli को हमेशा ना आपके पेंडिंग कर्मा से जोड़ता हूँ, आपके पूर्व जन्म से जोड़ता हूँ। किसी घर में ऐसा बच्चा पैदा हुआ जिसने घर के का, जिसको कहते हैं पूरा बेड़ा गर्क किया, यानी कि नशा किया, एंटी सोशल एक्टिविटीज़ में चला गया, बाद में लीगल कॉम्प्लिकेशंस आ गई, जेल हो गई। माँ बाप का क्या कसूर था? उनका कसूर, माँ बाप का कसूर ये था कि उनका, उनके कर्म ऐसे थे कि ऐसी औलाद मिली जिसकी वजह से आपको जो ये सारा सामाजिक जो है बहिष्कार या सामाजिक प्रताड़ना सहनी पड़ी। ऐसे केस में मैं फैमिली एनालिसिस करता हूँ, Kundli की फैमिली एनालिसिस होती है कि किसमें क्या योग बन रहा है। Kundli के अंदर बच्चे का तो जाने का योग था, लेकिन माँ बाप की Kundli में ऐसा कौन सा योग था कि जो बेटे की वजह से उनको इतना नुकसान झेलना पड़ा। आप एक इंसान ने 20-25 लाख 50 लाख लगा के फौरन भेज दिया बच्चे को, बच्चे का वहां मन नहीं लगा। एक छोटी सी बात है, कई बार नहीं लगता, बड़े केसेस ऐसे, इंसान वहां अपना बच्चा वहां चला गया और वहां जाके उसका मन नहीं लगा और वापस आ गया। सो माँ बाप की Kundli में कहीं ना कहीं तो ऐसा योग था जिसकी वजह से पैसा खराब होना था, पैसा बच्चे के थ्रू खराब होना था। कहीं ना कहीं तो जुपिटर खराब होंगे, कहीं ना कहीं तो केतु खराब होंगे। तो लाल किताब कहती है केतु बेटा है और वैदिक Astrology कहती है कि जो, जो जुपिटर है वो आपका औलाद है, आपका बेटा है। सो कहीं ना कहीं तो ये खराब हुए जो आपको ये सहन करना पड़ा या आपको ये इतना बड़ा झटका लगा कि इतना कुछ बेच बाच के इंसान ने बच्चे को बाहर भेजा और वो वहां से खाली हाथ वापस लौट आया। एक्सपेक्टेशन तो बहुत हाई हो, होती है पेरेंट्स की कि ये जाके हमारे कर्जे ख़त्म कर देगा या जितना उठाया था वो ख़त्म कर देगा, लेकिन कई बार होता नहीं है ऐसा। कहीं ना कहीं पेंडिंग कर्मास भोगने यहाँ पड़ते हैं। सो उसके बाद आपकी Kundli पे आता हूँ कि Kundli में अगर आपके योग ना हो तो इंसान सफ़र कर लेता है। गया क्यों? क्योंकि सफ़र करने का योग था लेकिन Settlement का योग नहीं था। शनि इस फेवर में नहीं थे Kundli के अंदर कि ये इंसान अपनी जन्मभूमि से दूर जाए। कहीं ना कहीं दूर जाके जो इंसान दूर जाता है, ये देखिए मैं फैक्चुअल सी बात कर रहा हूं, जो इंसान दूर जाता है कहीं ना कहीं उसके मन में, उस बच्चे के मन में ये जरूर आता है रात को सोने से पहले या कभी ना कभी कि मैं अपने पेरेंट्स से दूर हूं। वियोग आता है यहाँ पे, वियोग कि वो वियोग तो है लेकिन घर के हालात ऐसे हैं कि वो इस वियोग को दबा दबा देता है, ऐसी सोच को दबा देता है। और बच्चे ऐसे करते हैं, अपने नेटिव लैंड से कोई खुशी खुशी दूर जाना नहीं चाहता। रीज़न सिर्फ ये होता है कि सेटल डाउन होना है। तो मैं कर्मास के साथ आपकी Kundli को जोड़ता हूँ और कर्मा से जोड़ के अगर Kundli देखी जाए तो आपको आपकी Kundli का एनालिसिस बहुत अच्छा होता है। सो, कहीं ना कहीं तो वो ये वियोग चल रहा है, ये वियोग हुआ, नेटिव लैंड से बच्चा दूर गया, पेरेंट्स की Kundli में कुछ ऐसे दोष थे जिसकी वजह से वहाँ सेटल नहीं हुआ, वापस आया और Kundli में बच्चे, उसके बच्चे की Kundli में भी ऐसा योग था, ट्रैवल तो कर लिया, सेटल नहीं हो पाया। सो ये नुकसान के पूरे जो है आप Kundli के अंदर दोष होते हैं, नुकसान के योग होते हैं, जिसकी वजह से ये सारी कॉम्प्लिकेशन क्रिएट होती है। पहले भेजा, फिर वहां मन नहीं लगा या वो कारण ऐसा बना, वहां से वापस आया और सारा नुकसान हो गया। और आज समझ माथे पे बंदा इंसान हाथ मार के कहता है अब करे तो करे क्या। सो Kundli एनालिसिस करवाना इसीलिए ज़रूरी है कि आने वाले टाइम का आपको एनालिसिस मिल जाता है। Kundli किसी से भी दिखाइए, लेकिन उससे दिखाइए जो कारण पकड़ ले कि कारण क्या है, और ये पकड़ ले कि ये इंसान वापस जाके जहां यहां से जाके वापस आएगा कि नहीं आएगा। ये मैं ज़्यादा पुरानी बात नहीं करता, 2018 की बात है। एक इंडिविजुअल आते हैं मेरे पास और Kundli दिखा के वो कहते हैं कि मुझे बाहर जाना है। मैंने उनको बोला कि अभी आपका पीरियड नहीं है, आप इस पीरियड में मत जाइएगा, ट्रैवल आपकी बोल रही है, कहीं आसपास ट्रैवल करके आ जाइए, यानी कि किसी मतलब प्लेन में आप एक ट्रैवल कराइए। नाइन्थ हाउस पूरा एक्टिव था, मोटा मोटा योग मुझे याद है, नाइन्थ हाउस एक्टिव था और बारहवां घर भी एक्टिव था, फॉरेन यात्रा थी लेकिन Settlement नहीं थी, लेकिन इंसान के दिमाग में ये आ रहा था कि मुझे जाना है। तो वो इंसान आता है, मैंने कहा योग नहीं है अभी, साल डेढ़ साल रुकिए, लेकिन जिद जो होती है बहुत भारी होती है, चले जाते हैं, पैसा खराब करके वापस आ जाते हैं और आगे कहते हैं कि सर ये नुकसान हो गया, अब करूं तो करूं क्या। तो वहां पे डॉक्टर क्या करेगा जब आप डॉक्टर की बात नहीं सुनेंगे। कि लोग आते हैं, उपाय भी करते हैं, बहुत डेडिकेशन से करते हैं, रिजल्ट भी आते हैं। कई बार लोग आते हैं, उपाय करते हैं लेकिन डेडिकेशन नहीं होती। और कई लोग आते हैं, पकड़ के लोग लेके आते हैं, पेरेंट्स के बार बच्चों को पकड़ के लेके आते हैं, या बच्चा कई बार अपने साथ पेरेंट्स को पकड़ के लेके आता है कि आप हम इनके पास चलते हैं, लेकिन उपाय करने का मन नहीं होता। कई बार लोग कह देते हैं सर मुझे आप बता दीजिए, मैं उपाय नहीं करूंगा, कुछ सिंपल तरीका बता दीजिए। अब डॉक्टर वहां कुछ नहीं कर सकता, डॉक्टर डायग्नोज कर देगा, दवाई आपको लिख देगा, दवाई आपने लेनी है, नहीं लेंगे सिर दर्द नहीं जाएगा, नहीं लेंगे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी, वो आपको सोचना है कैसे लेनी है। लेकिन अगर कोई एडवाइज़र किसी सीट पर बैठ के एडवाइस कर रहा है तो कोई ना कोई लॉजिक तो उसके हाथ में होगा, कोई ना कोई कारण तो उसके हाथ में होगा कि जो आपकी Kundli में से वो चीज़ें दिख रही होंगी, लेकिन समय साथ नहीं देता तो इंसान डेडिकेशन से उपाय भी नहीं कर पाता, डेडिकेशन से उस बात को समझ भी नहीं पाता, सुन भी नहीं पाता, लेकिन समझता कब है जब नुकसान हो जाता है। नुकसान होने के बाद इंसान क्या करता है कि अब सर बताइए मैं उपाय करने को तैयार हूं, अब आप जो कहेंगे मैं वैसा करूंगा। कई बार ऐसा होता है, ऐसे केसेस भी आते हैं, हर तरह का केस आता है जो पह, पहली बार में मान जाते हैं, पहली बार में उपाय करके आ जाते हैं, सेकंड टाइम आते हैं कि सर रिजल्ट आ गया, अब बताइए क्या करना है, आगे बताइए क्या करना है। लोग साल साल की गाइडेंस लेते हैं, बर्थडे के बर्थडे आते हैं, लेकिन कई बार लोग नहीं मानते तो फिर उनको भुगतना पड़ता है, वो नुकसान करवाते हैं, नुकसान कराने के बाद आते हैं, हाँ जी सर बोला था, अब हो गया, बताइए अब क्या करें। तो फिर वो उसका सोल्यूशन अलग है, वो फिर अलग तरीके से देखना पड़ता है क्या करना है कैसे नहीं करना। लेकिन गाइडेंस जो है कहीं ना कहीं कोई लॉजिक होता है गाइडेंस के पीछे, Kundli में ये चीज़ें छिपी होती हैं, बस पकड़ के निकालने वाला चाहिए और समझने वाला चाहिए।
अभी फॉरेन की बात चल ही रही है तो Settlement की बात भी चल रही है, तो शादी की बात करनी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी।
आज की नहीं, कई साल हो गए जहाँ पे कुछ पेरेंट्स के ऊपर भी ये इल्ज़ाम लगते हैं, कुछ बच्चों के ऊपर भी लगते हैं। प्यार है तो अलग बात है, लेकिन इल्ज़ाम कभी-कभी ऐसे लगते हैं, कुछ केसेस सामने आते हैं, कुछ सर्वे सामने आए हैं कि माँ-बाप अपने बच्चों को सिर्फ फॉरेन लैंड भेज देख के भेज देते हैं, या बच्चा जो है वो फॉरेन लैंड में ऐसा जाना चाहता है, उसको इतनी जल्दी है जाने की कि वो सिर्फ ये देखता है कि मैं उस जगह पे पहुंच जाऊं, मैं अब्रॉड चला जाऊं, बिना ये देखे कि कंपैटिबिलिटी है भी या फिर नहीं।
जी।
लेकिन बाद में वहाँ जाके जब पहुँच जाते हैं तो पता लगता है कि ये ज़िंदगी का सही डिसीजन नहीं था, Settlement जो है वो नहीं होती, फिर डिवोर्सेस होते हैं या और तरीके के और कुछ, क्योंकि लीगैलिटीज़ अलग अलग कंट्रीज़ की अलग अलग होती हैं, तो वो चीज़ें फिर पकड़ में नहीं आती, वो बहुत दूर निकल जाती हैं।
जी। करेक्ट।
तो इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
करेक्ट। ठीक है आपकी बात। ऐसे बहुत केसेस आते हैं कि हमने जो है रिश्ता बाहर का आया हुआ सर, हमने बाहर भेज दिया उनको, लेकिन बाहर जाकर Settlement नहीं हो रही। जब फॉरेन दिख रहा हो तो क्या होता है कि एक बार रिश्ता जैसा भी हो, सिर्फ एक स्टैंप लगी होती है फॉरेन की कि हाँ फॉरेन में सेटल डाउन है बच्चा, तो वहाँ शादी कर दी जाती है, सिर्फ यही सुन के कि फॉरेन में Settlement है, चाहे कंपेटेबिलिटी बने या ना बने। तो ये भी एक योग है आपकी Kundli में। देखिए, जिसका कर्जा देना है वो किसी ना किसी रूप में तो आपके आपसे आके ले लेगा। मैं फिर आपको पेंडिंग से जोड़ूंगा, कर्मा से जोड़ूंगा। अगर शुक्र का कर्जा देना है तो औरत ऐसी आएगी जो आपके पैसे लेके जाएगी, या आपसे वो प्रॉपर्टी लेके जाएगी, या आपसे वो मेंटेनेंस लेके जाएगी। अगर आपके Kundli में गुरु का कर्जा पेंडिंग है तो आपको ये क्लियर कट आपको है कि ये इंसान आपके घर लाइफ में आएगा, ये आपसे नुकसान कराएगा, पैसा आपसे लेके जाएगा, आपसे वो हर जो रिसोर्सेज है आपसे वो लेके जाएगा जिस जो आपके पास आपने रखे हुए थे। तो ये आपके कर्म है। इंसान आता है, आपसे कर्जा लेता है, आपसे पैसे लेता है, आप कर्जाई होते हो या आप पैसे अपने पास होते हैं आप उनको दे देते हो, तो वो इंसान नुकसान करवा देता है। फॉरेन को अगर आप देखें, ऐसे केस जो पुनीत जी ने डिस्कस किए, ऐसे केस में होता है कई बार इंसान बाहर आउट ऑफ मतलब कि अपने देश से बाहर ब्याह जाता है, वहाँ जाके Settlement नहीं होती। जो वीनस रिजल्ट खराब देना था वो तो उसने दे दिया, या जिस जुपिटर ने रिजल्ट खराब देना था वो तो उसने दे दिया। सो कई बार जो है वो समझ काम नहीं करती, लेकिन चालाकी काम कर जाती है। एक योग बताता हूँ, राहु Kundli में मैलेफिक हो, खराब हो और आपको सतवें घर के साथ कनेक्शन हो, तो आप समझ आइए कहीं ना कहीं धोखा होने वाला है।
सेवन्थ घर के साथ राहु खराब कंजक्ट हो जाए या आपके सेवन्थ हाउस को वो इम्पैक्ट करे या उसको देखे या बैठा हो, तो रिश्ता जोड़ने से पहले दस बार इंक्वायरी कराएँ, दस बार कम से कम, और हर वो उस मुमकिन एरिया से करवाएँ जो जहां आप पहुंच सकते हैं या जहां आप नहीं पहुंच सकते, क्योंकि धोखा उसमें छुपा होता है। कई बार क्या होता है, डिग्रीज गलत दिखाई दी जाती हैं, बता दिया जाता है कि PR है बाहर, लेकिन PR होती नहीं है। धोखा, राहु धोखा करवाएगा करवाएगा। सो, जब भी फॉरेन में कोई स्पाउस के केस में अगर आप भेजते हैं, आपके कोई आपको लग रहा है कि बाहर भेजना है या शादी बाहर करानी है, तो Kundli चेक करवाया कीजिए, क्योंकि ये आपको क्लियर कर देगी कि यहाँ धोखा होने वाला है, वहाँ जाके लड़का लड़की को छोड़ने वाला तो नहीं है, और यहाँ लड़की वहाँ जाके लड़के को छोड़ने वाली तो नहीं है, या ऐसा कुछ होने वाला तो नहीं है जहाँ जो बाहर जाके पता लगे। अक्सर ऐसा होता है, राहु के केस में आंखों के आगे पर्दा डल जाता है। आपसे नुक्स, आपका नुकसान कैसे होगा? अगर आपको दिख जाएगा नुकसान होगा तो आप वो काम कभी नहीं करेंगे, लेकिन वो दिखता नहीं है। राहु आंखों में पर्दा डालता है और पर्दा डाल के वो रिलेशनशिप क्रिएट तो करा देगा, लेकिन निभाएगा नहीं। जब आप रिश्ता शुरू करेंगे तो धोखा तब सामने आता है कि ऐसा हो गया। तो फॉरेन, मैं इस चीज़ से डिनाई नहीं करता कि फॉरेन जाने में राहु इन्वॉल्व नहीं होता, राहु इन्वॉल्व है। Foreign settlement आपकी हो ही नहीं सकती अगर राहु इन्वॉल्व Kundli में आपके ना हो तो, या बारहवें में के साथ इन्वॉल्व, बारहवें घर के साथ इन्वॉल्व ना हो तो फॉरेन सेटल हो ही नहीं सकता, यात्रा हो ही नहीं सकती। सो, अगर आपके Kundli के अंदर आपको रिश्ता देख रहे हैं बाहर का और आप किसी ज्योतिषी के पास जाते हैं, वो आपको बताता है कि आपको वहाँ धोखा होने वाला है या, या राहु बैठा हुआ है या केतु बैठा हुआ है, यहाँ पे मैलेफिक प्लेनेट का असर ज़्यादा आ रहा है, तो थोड़ा सा संभल जाइए, थोड़ा सतर्क हो जाइए, क्योंकि ये क्लियर कट निशानी है, आपको इशारा है आपको कि वहाँ धोखा होने वाला है। तो रिश्ता जब कर रहे हैं फॉरेन में जब भी करें, वहाँ जाके सेटल होंगे या नहीं होंगे, ये ज़रूर पूछिए। ये ज़रूर पूछिए कि ये लड़का वहाँ जाके तंग तो नहीं करेगा या लड़की वहाँ जाके छोड़ तो नहीं देगी। जो भी क्वेश्चंस आपके माइंड में आते हैं ये पूछा कीजिए, क्योंकि इसका जवाब आपकी Kundli में छिपा होता है। ये मैंने आपको एक राहु वाला फैक्टर बताया, ये एक फैक्टर है, ऐसे बहुत सारे फैक्टर हैं। Kundli टू Kundli वेरी करता है कि बाहर जाके धोखा मिलेगा या Settlement हो जाएगी, दोनों चीज़ें हैं। ऐसा नहीं है कि Settlement नहीं होती, केवल बहुत अच्छी Settlement होती है, दोनों लड़का लड़की बहुत अच्छे सेटल हो जाते हैं, लेकिन कई बार केसेस ऐसे भी देखेंगे हैं जिसमें धोखा हो जाता है और चला तो जाता है इंसान, लेकिन वहां जाके पछताता है कि मेरा डिसीजन गलत हो गया।
तो बात ऐसी है कि शादी तो शादी है, जो नॉर्म्स यहाँ फॉलो करते हैं वो वहाँ भी फॉलो करनी है। मतलब नॉर्म्स थोड़ी चेंज हो जाती हैं, अगर Kundli मिलवानी है तो Kundli मिलवानी है, मतलब चीज़ें कैसे बदल सकती हैं। फॉरेन लैंड देख के बाकी सब चीज़ें भूलना ये सही नहीं है। खैर, गुड लक रिपोर्ट के बारे में बात करते हैं। आज के लकी व्यूअर हैं दिलीप रघुवंशी हैं, न्यूयॉर्क से हैं और उनका बर्थ प्लेस है न्यू दिल्ली। कह रहे हैं कि मैं आपका रेगुलर फॉलोअर हूँ, बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, आपको देखकर बहुत उम्मीद है मेरी। मुझे बहुत सिवियर हेल्थ इश्यूज़ हैं, पिछले आठ साल से ख़राब सेहत से जूझ रहा हूँ। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप मेरी Kundli में से मेरी प्रॉब्लम पकड़ लेंगे और उपाय ज़रूर बताएंगे। तो न्यू दिल्ली बर्थ प्लेस है इनका और बारह ग्यारह उन्नीस सौ अस्सी जो है वो डेट है और तीन बज के तेरह मिनट पे इनका जन्म हुआ है। तो Kundli जो है वो आपकी स्क्रीन पे फ्लैश की जाएगी और इस पे सुनील जी बताएँगे कि क्या कुछ ये देख पा रहे हैं इस पे।
इनकी Kundli जो स्क्रीन पे आपको दिख रही है ये मीन लगन से स्टार्ट होती है। यहाँ जहाँ पे बारह नंबर लिखा है वहाँ पे ये मीन लगन है आपका, ये मीन लगन से Kundli स्टार्ट होती है। छोटा सा डायग्नोज करके दिखाता हूँ आपको कि इन्होंने हेल्थ इश्यूज की बात की है। सबसे पहले आप देखेंगे लग्नेश कहाँ है। लग्नेश इनका नीच शुक्र के साथ गुरु इनका सेवंथ हाउस पे पड़ा हुआ है। सेवंथ हाउस में पड़े होने के साथ शनि भी साथ में कंजक्ट हैं। शनि जो हैं इनकी Kundli में आ, किसी की भी Kundli में शनि की जब बात की जाती है तो शनि हेल्थ के साथ जुड़े हुए हैं। जब भी कोई हेल्थ इश्यूज आते हैं तो आप मान के चलिए कि शनि कहीं ना कहीं इन्वॉल्व होते हैं। और जब शनि लग्नेश के साथ बैठे होंगे और यहाँ पे जब शनि का दृष्टि दृष्टि आएगी या गोचर होगा तो ये पॉइंट ट्रिगर होगा, ये हेल्थ इश्यूज ट्रिगर होंगे। जैसे इन्होंने बताया कि काफ़ी साल हो गए इनको बीमार हुए, तो कहीं ना कहीं आप मान के चलिए शनि यहाँ से यहाँ से कनेक्ट हुए थे और इनका जुपिटर पीड़ित हुआ, लग्नेश इनका पीड़ित हुआ, ये बीमार हुए। अब इनकी अगर प्रेजेंट दशा की मैं बात करूं तो इस वक्त ये जुपिटर की दशा से ही निकल रहे हैं। गुरु की दशा इनकी चल रही है। गुरु की दशा के साथ साथ इनके Kundli का जो लग्नेश बिल्कुल एक्टिव है और इनकी Kundli का जो टेंथ हाउस है वो भी एक्टिव है। टेंथ हाउस में अगर आप देखें जहां पे नौ नंबर लिखा हुआ है वहां पे चंद्रमा है। तो प्रेजेंट डेट की अगर बात करूं 2021 चल रहा है, इनकी साढ़े सती का लास्ट फेज चल रहा है। अब लग्नेश के जो राशियां हैं वो बारह नंबर और नौ नंबर हैं, यानी कि जुपिटर की राशियां नौ नंबर और बारह नंबर है। और लगन भी पीड़ित है और नाइन नंबर जो है गुरु के अधीन है, ये भी पीड़ित है। ये दोनों चीज़ें पीड़ित हैं, ये बीमार चल रहे हैं और काफ़ी सालों से चल रहे हैं। इनका इलाज बहुत सिंपल है, मैं लिख के आपको भेजूंगा, आप हैरान हो जाएंगे कि ये इतना इजी इलाज था, आपको कहीं भी मिला नहीं। ये आप इलाज कीजिए। ये मैं इसलिए यहाँ बता नहीं रहा क्योंकि ये सभी के लिए नहीं है, ये सिर्फ इनके लिए है। इलाज इनके उपाय इनके दो हैं। पहला उपाय आपको यहाँ बताता हूँ, दूसरा उपाय आप जो है वो आपको लिख के आ जाएगा। एक तो आप करेंगे, आपको थोड़ा सा रिलीफ मिलना शुरू हो जाए। आप क्या करेंगे, आपको थर्सडे के दिन किसी भी फूड बैंक में, जैसे आप फॉरेन में हैं तो वहाँ फूड बैंक्स होते हैं, किसी भी फूड बैंक में आपको उड़द की दाल, काले उड़द, ये डोनेट करने हैं बना के। आप बात कीजिए उनसे, आप उनको आप बात करके उनसे उनसे बात करके कहिए कि मुझे बना के देने हैं। वो बना के आपको देने पड़ेंगे क्योंकि ये रॉ नहीं देने, कच्चे नहीं देने, ये बना के देने हैं। ये आप लगातार सैटरडे के सैटरडे करते रहें, तीन चार बार कर दें कम से कम इसको, थोड़ा रिलीफ आपको आ जाएगा। दूसरी रेमेडी जो आपको मैं लिख के भेजूंगा वो ओपनली मैं यहाँ नहीं बता सकता, थोड़ी सी, क्योंकि ये लोग करने बैठ जाते हैं कि हम भी बीमार हम भी करें तो हमें फ़र्क पड़ेगा। ये Kundli टू Kundli वेरी करता है। दूसरा उपाय आप जो लिख के भेजूंगा वो कीजिएगा, हेल्थ में आपको काफ़ी रिलैक्स मिलेगा। आई होप कि आपको, क्योंकि यहाँ पे कोई और प्रॉब्लम नहीं है, ये एक डायग्नोस्टिक, आपको डायग्नोज का प्रॉब्लम आ रहा है, आपकी शायद डायग्नोज नहीं Kundli ठीक से हुई, फैक्ट तो और भी हैं इसके, इनकी Kundli के अंदर जो ख़राब कर रहे हैं इनको, लेकिन ये ये छोटा सा एक दो पॉइंट मैंने आपसे डिस्कस किए हैं, लेकिन पॉइंट्स इसके अंदर और भी हैं, उसका ही इलाज मैंने आपको, उसका ही उपाय मैंने लिख के भेजना है, वो कीजिएगा, रिलैक्स पर रिलीफ आपको जरूर मिलेगा।
तो रिलैक्स और रिलीफ की ही बात है सारी, अगर वो मिल जाए तो फिर बहुत सारी चीज़ें जो है वो सुखद हो जाती हैं। वक्त थोड़ा है, टिप ऑफ द डे पे चलते हैं।
<laughs> Tip of the day Puneet ji कभी नहीं छोड़ते और हमारे प्रोग्राम का ये असूल है कि हम छोड़ेंगे भी नहीं। सो, आज tip of day foreign settle जो होना चाहते हैं उनके लिए, पहला ज्योतिषियों के लिए, दूसरा लोगों के लिए। ज्योतिषियों के लिए ये कि जब किसी को Foreign यात्रा करनी हो तो आप क्या करेंगे, आप उनके Kundli का फोर्थ हाउस पीड़ित करेंगे। या आप मेरे से ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि पीड़ित कैसे करना है। जो भी ग्रह वहाँ पड़ा हो, जो भी राशि वहाँ पड़ी हो, उसकी पोजीशन देखिए, उसको वहाँ पे थोड़ा सा उपाय ऐसे करा के उस हाउस को आप थोड़ा सा आपको ट्रिगर करना है, एक्टिव करना है, ताकि उस बच्चे को थोड़ा सा हेल्प हो जाए वो Foreign settlement के। नंबर दो, आम लोगों के लिए, सभी के लिए एक छोटा सा उपाय कीजिए। एक फुल मून की फोटो आपने अपने मोबाइल से खुद आप खींचिए, फुल मून की फोटो लेके खींच के उसका प्रिंट आउट, कलर प्रिंट आउट लेना है आपने, जैसा मून दिख रहा है वैसा ही प्रिंट आउट लेना है, उसी कलर का प्रिंट आउट आपको मिलना चाहिए। उसके बैक साइड पे अपना नाम लिख के नीचे सिग्नेचर करके हमेशा के लिए अपने पॉकेट में डाल लीजिएगा। कुछ समय ऐसा आएगा कि आपका बाहर जाने का जो है पोजीशन जो है क्लियर होती जाएगी और आपका योग बन जाएगा, ताकि आपको कोई रास्ता मिल जाएगा कि कोई प्लेटफॉर्म या पायदान मिल जाएगा जिससे आपको Foreign settlement या Foreign जाने का रास्ता आपके लिए खुल जाएगा।
सो Settlement की बात है, Foreign की बात है, बहुत सारे लोगों के काम रुके हुए हैं, लेकिन आज का ये एपिसोड देखने के बाद वो जो काम है वो आगे की तरफ बढ़ेंगे, आप सक्सेस की तरफ बढ़ेंगे। लेकिन लालच नहीं करना है, सही तरीके से जाना है और सही तरीके की शुरुआत है कि आप अपनी Kundli जो है ज़रूर दिखाइए ताकि आपको कुछ मार्गदर्शन जो है वो ज़रूर मिल सके। तो आप अपना ध्यान रखिए। धन्यवाद।